अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे कोफ्ता मटर की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा जूसी और बहुत ही मुलायम कोफ्ता बन के तैयार होता है। तो इस रेसिपी को आप डिनर में, लंच मेनू में ज़रूर ऐड करें। चलिए सबसे पहले कोफ्ता बनाना शुरू करते हैं। कोफ्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कीमा ले लिया है 500 ग्राम के करीब है। और ये मशीन का कूटा हुआ कीमा है, आप चाहें तो थोड़ा सा मोटा भी ले सकते हैं, अगर बारीक रहा तो बहुत अच्छी बात है। एक मिक्सी के जार में हम सबसे पहले आधा कप भुना हुआ चना ऐड करेंगे और साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा कप कोकोनट पाउडर। ये नारियल का बुरादा है और अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, बारीक पाउडर इस तरीके से बनाकर रख लेना है। मैंने यहाँ पर कुछ मसाला लिया है, एक कप हरा धनिया, दो प्याज और चार से पाँच हरी मिर्च। सभी मसालों को एक ग्राइंडर जार में डाल देना है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इन मसाले को हम दरदरा सा पीस लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दरदरा सा पीस लिया है, आप चाहे तो और भी बारीक कर सकते हैं। हमें कीमे को भी दोबारा से पीसना है तो मैं इसमें कीमा ऐड करूँगी। ये बहुत ही बारीक सा कीमा है तो जल्दी पीस जाएगा। साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक फ्राई की हुई प्याज, इससे अच्छा टेस्ट आता है। अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून इसमें मिलाएँगे और साथ ही हम इसमें पाउडर ऐड करेंगे चने का। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कुछ मसाले पाउडर। ये बहुत ही मैजिकल मसाला है, इससे कोफ्ता बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। One teaspoon Kashmiri red chilli powder, chicken masala powder one teaspoon, ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून और साथ ही वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच वन टीस्पून के करीब नमक ऐड करेंगे अपने जायके टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच घी, आप चाहें तो इसमें तेल भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा नींबू का रस, इससे अच्छा फ्लेवर आएगा। आप चाहें तो आमचूर पाउडर भी नींबू की जगह डाल सकते हैं। अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कीमे को मैंने बहुत ही बारीक सा पीस लिया है। इस तरीके से आप बना लें, कोफ्ता बहुत ही आसानी से बनके तैयार होगा। तो चलिए आप कोफ्ता बनाना शुरू करते हैं। हाथों में सबसे पहले तेल लगा लें या फिर पानी, और अच्छे से कोफ्ते को राउंड शेप में इस तरीके से सर्कल में बना लेना है। सभी कोफ्तों को मैंने बनाकर रख लिया है। अब इनको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखेंगे जब तक ये हार्ड हो जाए। हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन में दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल ऐड करेंगे। आप रिफाइंड तेल भी ले सकते हैं। तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लें। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जावित्री, ज़ीरा, लौंग, इलायची, सौंफ और काली मिर्च। इतने ही खड़े मसाले हम इसमें डाल देना, अच्छे से भूनना है। सारा फ्लेवर तेल में आ जाएगा जब तक।
तो यहाँ पर गैस का फ्लेम लो रखेंगे और हल्की आंच में अच्छे से भून लेना है। वन टीस्पून अदरक का पेस्ट और दोबारा से मसालों के साथ भूनते रहना है। इसमें से एक अच्छी तरह से खुशबू आने लगेगी तो इसमें डालेंगे दो प्याज का पेस्ट। पेस्ट को आप सबसे पहले रेडी कर लें, तैयार कर लें, उसके बाद इसमें मिला दें। अदरक को मैंने अच्छी तरह से भून लिया है, इसमें कुछ मसाले पाउडर ऐड करेंगे। काली मिर्च का पाउडर वन टीस्पून, चाट मसाला हाफ़ टी स्पून आप आमचूर पाउडर भी ले सकते हैं। वन टेबल स्पून धनिया powder, Kashmiri red chilli powder one teaspoon, garam masala powder one teaspoon. सारे मसाले डालने के बाद हमें बहुत ही अच्छी तरीके से एक से दो मिनट तक भून लेना है। यहाँ पर मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से भून लिया है। यहाँ पर जो तेल है वो भी रिलीज़ हो चुका है और मसाला एकदम सोंधा हो चुका है। तो बस अब हम इसमें डाल रहे हैं गैस का फ्लेम लो रखते हुए एक कप फ्रेश दही और साथ ही हम इसमें नमक भी डाल देंगे फ्लेवर के लिए। मैं इसमें डाल रही हूँ फ्राई की हुई प्याज। ये तकरीबन एक प्याज है जिनको मैंने गोल्डन फ्राई करने के बाद अच्छे से हाथों से थोड़ा सा मैश कर लिया है। मैश करने के बाद मसाले में डाल देंगे और दोबारा से हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मसाले को भूनना है। जितनी अच्छी भुनाई होगी ना उतना ही आपकी जो ग्रेवी है ना बहुत ही अच्छी तरीके से खुशबूदार बन के तैयार होगी। तो मैं इसमें फाइनली डाल रही हूँ दो कप हरी मटर। मटर का सीज़न है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, इस मेथड से बनाएं। मटर डालने के बाद मैंने दोबारा से मसालों को भून लिया है। मसाला भूनने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप पानी। आप अपने हिसाब से ग्रेवी की थिकनेस रख सकते हैं, उतनी क्वांटिटी में पानी ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें एक ही कप पानी ऐड करूँगी। और साथ ही हमने जो कोफ्तों को बना कर रखा था वो भी अच्छी तरीके से हार्ड हो गया है। तो हम कोफ्ते को इस ग्रेवी में डालेंगे और इनको बिल्कुल भी इसमें चम्मच नहीं लगाना है। अगर हम चम्मच लगाएंगे तो कोफ्ते टूट सकते हैं। तो बस गैस का फ्लेम लो रखेंगे, लो फ्लेम में हम इन्हें पकाएंगे। तो मैं इसमें हरी मिर्च डाल रही हूँ थोड़ा सा स्पाइसी फ्लेवर देने के लिए और नींबू का रस। जैसे ही ग्रेवी में बॉईल आना शुरू हो जाए तो हम इनको ढककर पाँच से छः मिनट में गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखते हुए अच्छे से पका लेंगे। और गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है, हल्की आंच में कोफ्ते को गला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से कोफ्ता ग्रेवी तैयार हो चुकी है। तो हरे धनिए से गार्निशिंग करेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ करते हैं। गर्मा गर्म डिश आउट करते हैं चपाती के साथ, राइस के साथ। मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।